इटावा शेहर के बीचों बीच पक्का तालाब पर बाइक स्कूटी से टच होने पर युवती का हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिला है युवती ने बाइक सवार युवक का मुबाइल छीन कर तोड़ दिया अब इस घटना का वीडियो वाइरल हो रहा है युवक ने बताया हमने माफी भी मांगी इसके बाद भी उस लड़की ने मेरा फोन तोड़ दिया सोचिए अगर यही काम लड़के द्वारा किया गया होता तो शायद एक बड़ा बवाल खड़ा हो गया होता लड़की ने बत्तमीजी भरे लहजे में युवक से बात की और उसका मुबाइल जमीन पर पठक दिया लड़की की बतसलूकी के बावजूद भी लड़का शान्त खड़ा रहा है इटावा थाना कोदवाली शेत्र के पक्के तलाब पर एक युवती ने हाई वोल्टेज रामा किया है जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से आग की तरह फैल गया है युवक का मुबाइल शीना और जमीन पर पठक दिया जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर आया है और लोग इसको लेकर प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं पीड़क युवक ने बताया कि वो टेंट की दुकान पर काम करता है आज दिन में पका तालाब से होकर किसी काम से वो निकला था तब ही एक स्कूर्टी सवाल युवक से बाइक गलती से टच हो गए जिसके बाद उसने युवक से माफी मांगने के लिए बाइक रोगी साथ ही यूवक से बत्तमीजी से बात दिखी हाला कि अभी तक यूवक ने इस मामले की शिकायत पुलिस में दर्ज नहीं करवाई है ट्रामा करने वाली यूवती का भी अब तक कोई पता नहीं चल पाया है ब्यूरो रिपोर्ट आज की खबर